हेलो गाइस, तो आज मैं बात करने वाला हूँ।
बॉडी बिल्डिंग के लिए कमाल की चीज है माँ का दूध। मतलब अगर उसका कुछ इंतजाम।
तो आपने सुना ही होगा कि मिर्ज़ापुर में कैसे गुड्डू भैया बोलते हैं कि आ, माँ का दूध पीने से मसल्स बनते हैं और बॉडी बिल्डर्स इसका यूज़ करते हैं। तो क्या ये इन्फॉर्मेशन जो गुड्डू भैया ने बोली, क्या ये सच है? बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो भैया, माँ के दूध से बॉडी बनती है, ये बात बिल्कुल ही बिल्कुल झूठ है, एक मिथ है, ऐसा कुछ नहीं होता है। किसी भी तरह से मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। कुछ बॉडी बिल्डर्स इसका यूज़ करते हैं इस तरह से, लेकिन ये एक मिथ है, ऐसा नहीं होता है। इसका मैं आपको एक साइंटिफिक रीज़न देना चाहूँगा विथ प्रूफ। तो अब आपको मैं बताना चाहूँगा, तो मैं आपको बताऊँ, भैंस के दूध से और कंपैरिजन करें अगर माँ के दूध को, तो एक माँ के दूध में तकरीबन हंड्रेड ग्राम में अट्ठासी ग्राम तो वाटर ही होता है, और जबकि यहाँ पर बफेलोज यानी भैंस के दूध में इक्यासी ग्राम वाटर होता है, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद होता है जो मेन हम बॉडी बिल्डर जो मसल डेवलप करने वालों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो होती है प्रोटीन की। प्रोटीन केवल माँ के दूध में एक पॉइंट एक ग्राम होता है, जबकि भैंस के दूध में आपको चार पॉइंट तीन ग्राम तक प्रोटीन मिलेगा। वहीं पर कार्बोहाइड्रेट की जो बहुत ज़रूरी है, जो एनर्जी हमको सबसे ज़्यादा देता है वो है कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट सेवन पॉइंट फोर ग्राम यहाँ पर दे रहा है, जबकि अपने कंपैरिजन करें बफेलो के मिल्क से तो वो पाँच ग्राम दे रहा है, यहाँ पर ये कम है। उसके बाद आता है फैट, तो फैट है तीन पॉइंट फोर ग्राम ह्यूमन मिल्क में और बफेलो के मिल्क में छः पॉइंट पाँच ग्राम। तो अगर और कंपैरिजन करें हम तो कैलोरीज ये पैंसठ ग्राम देता है और वो एक सौ सत्रह ग्राम कैलोरीज दे रहा है भैंस का दूध, और यहाँ पर ये पैंसठ ग्राम दे पा रहा है माँ का दूध। चीज़ें बफेलो के मिल्क से सब चीज़ें कम ही मिलेगी। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि भैंस का दूध ही सबसे बेस्ट होता है या गाय का मिल्क, ये दो ही हमारे लिए सबसे बेस्ट प्रोडक्ट हैं, बेस्ट डेयरी प्रोडक्ट हैं। तो आपके मन में एक ये भी घूम रही होगी बात कि यार बच्चे के लिए वो दूध हेल्दी कैसे है, वो तो बच्चे को दूध तो पिलाया जाता है तो वो हेल्दी कैसे है। तो मैं बताता हूँ आपको कि अगर बच्चे को जैसे अगर आप भैंस का दूध पिलाओगे तो भैंस के दूध में कंपैरिजन करें माँ के दूध में, माँ के दूध में प्रोटीन की इंटेक कम होती है।
प्रोटीन, कार्ब्स और फैट कम होता है, जिससे कि बच्चे को उसे डाइजेस्ट करने में दिक्कत नहीं आती है और वो आराम से पच जाता है। जबकि यहीं पर अगर हम उसे गाय या भैंस का दूध पिलाएँ तो हो सकता है उसके पेट में प्रॉब्लम आ जाए और वो उसे कोई भी मेटाबॉलिज्म से संबंधित कोई भी बीमारी हो सकती है। इसलिए एक बच्चे के लिए तो माँ का दूध अमृत जैसा ही है। लेकिन अगर हम बात करें बॉडी बिल्डर्स की या जो जिम जा रहे हैं उनके लिए, तो उसके लिए हमारा गाय या भैंस का दूध ही सबसे बेस्ट रहेगा। आपको किसी भी तरह की कोई बात इंटरनेट पे सुनने की ज़रूरत नहीं है और आपको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप बफेलो का या काऊ का मिल्क लीजिए, जो हमारे लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तो इस तरह की कोई भी मिथ में आने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने भी कोई इस तरह की मिथ या आपके मन में डाउट है कि कोई बात का, तो आप उसका मेरे से सवाल पूछ सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ये ज़रूर है। तो आप कोई भी मिथ हो या कोई बात सी बात हो तो आप मुझे कमेंट करके सेक्शन में ज़रूर लिखें। Thank you, अगली वीडियो में मिलेंगे।